हेलो एवरीवन, तो आज के इस टॉपिक में हम डिस्कस करने वाले हैं scope of public administration, meaning of the subject, nature of public administration, ये हम पहले ही डिस्कस कर चुके हैं। स्कोप क्या है, तो लास्टली हमने डिस्कस किया था कि आप पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन को एज एन एक्टिविटी भी आप परफॉर्म करते हो और as a field of study आप इसको फॉलो करते हो, ठीक है। तो दोनों हिसाब से हम देखेंगे इसका स्कोप क्या है, क्या वो स्कोप बढ़ रहा है कि घट रहा है, कौन-कौन से ऐसे फैक्टर्स हैं जो इसके स्कोप को रेगुलेट कर रहे हैं या कह सकते हैं कि इंक्रीज़ कर रहे हैं या डिक्रीज़ कर रहे हैं या चेंज कर रहे हैं बेसिकली। तो इन सब चीज़ों के बारे में जानेंगे थोड़ा डिटेल में और उसके बाद में हम बात करेंगे सिग्निफिकेंस ऑफ पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन। साथ ही साथ ये जो फील्ड है ये एक आर्ट है या साइंस में हम इसको काउंट करेंगे, ठीक है। स्टार्ट करते हैं scope of public administration. Scope से हमारा मतलब होता है कि दायरा क्या है इसका। अगर मैं लेमन लैंग्वेज में कहूँ तो ये सब्जेक्ट कितना यूज़फुल है हमारे लिए, ठीक है। इसका स्कोप क्या है एज एन एक्टिविटी, जो अगर मैं पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन को परफॉर्म करती हूँ तो मेरा क्या फ़ायदा होने वाला है। तो सबसे पहले समझते हैं कि इसका स्कोप क्या है, ठीक है। तो कुछ स्कॉलर्स ये मानते हैं कि नियो लिबरल टाइम से ही जो स्कोप ऑफ पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन है वो काफ़ी कम हो गया है और प्राइवेट एडमिनिस्ट्रेशन का स्कोप बढ़ रहा है। मीनिंग क्या है इसका? सिंपल सी बात है, नियो लिबरल टाइम या नियो लिबरल जो थ्योरी है या नियो लिबरल एस्पेक्ट जो है वो पता होना चाहिए आपको कि एक्चुअल में नियो लिबरल है क्या। तो लिबरल, लिबरल बेसिकली या नियो लिबरल जो थ्योरी है वो ये कहती है कि मार्केट फोर्सेस को ज़्यादा स्पेस दिया जाना चाहिए और स्टेट का रोल कम कर देना चाहिए। अगर आप स्टेट का रोल कम करोगे तो ऑटोमेटिकली पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन का रोल भी काफ़ी कम हो जाएगा। और यहाँ पर neo liberal theory basically promote करती है मार्केट को कि मार्केट आगे आए, मार्केट इन द सेंस कि प्राइवेट सेक्टर आगे आए, प्राइवेट सेक्टर आकर के वो सारे काम करे जो अभी तक पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन कर रहा था, मेनली सर्विस प्रोवाइड कराने का, ठीक है। तो ये जो नियो लिबरल टाइम से ही पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन का स्कोप जो दायरा है वो काफ़ी कम होता गया है और प्राइवेट एडमिनिस्ट्रेशन का बढ़ रहा है, ऐसा हमारा नहीं कुछ स्कॉलर्स का कहना है, ठीक है। तो ये ध्यान रखिएगा। कुछ लोग ये मानते हैं कि नियो लिबरल टाइम से ही, अब ये नियो लिबरल टाइम कब आता है आप ये मान के चलिए, ये जो थ्योरी है generally post second world war के बाद में ज़्यादा प्रोमिनेंट पीक पे आती है। वैसे ये एक इकोनॉमिक थ्योरी है, बाद में इसको अलग-अलग फील्ड में अडेप्ट किया जाता है। इतना ध्यान रखिए कि नियो लिबरल जो थ्योरी है वो बेसिकली मार्केट ओरिएंटेड है, मार्केट को ज़्यादा स्पेस देती है, प्राइवेट सेक्टर को ज़्यादा स्पेस देती है और स्टेट का रोल जो है वो कम करती है। तो कुछ स्कॉलर ये मानते हैं कि प्राइवेट एडमिनिस्ट्रेशन का रोल बढ़ गया है, पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन का कम हो गया। और कुछ ये मानते हैं कि नियो लिबरल टाइम की वजह से पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन का जो रोल है वो चेंज हुआ है। क्यों? क्योंकि नियो लिबरल स्टेट में काफ़ी सारी प्रॉब्लम्स है, जैसे एनवायरमेंटल प्रॉब्लम है, टेक्नोलॉजिकल प्रॉब्लम है। तो ये बेसिकली नाइनटीन के आसपास ये थ्योरी काफ़ी प्रोमिनेंट होती है पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन के अंदर, इतना याद रखिए। हालाँकि इसकी फाउंडेशन जो है प्रॉपर थ्योरी की, नियो लिबरल थ्योरी की, वो काफ़ी पहले रखी जा चुकी थी, बट पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन के अंदर खास करके जो ब्यूरोक्रेसी का साइज़ काफ़ी बढ़ जाता है और स्टेट का रोल काफ़ी डोमिनेटिंग हो जाता है यूएसए जैसी कंट्री के अंदर भी, तब स्कॉलर्स को ये लगता है कि नहीं, अब हमें जो ब्यूरोक्रेसी का रोल है, जो स्कोप है, उसको कम करना चाहिए और प्राइवेट को, प्राइवेट सेक्टर को ज़्यादा स्पेस देना चाहिए। तो जो स्कोप है पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन का, ये पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन और लोगों दोनों को ही अफेक्ट करता है, इम्पैक्ट डालता है उनके ऊपर। अभी जो मॉडर्न डेमोक्रेटिक स्टेट है, it gives more importance to welfareism, और एक वेलफेयर डेमोक्रेसी के लिए इफेक्टिव एडमिनिस्ट्रेशन का होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। कुछ और ऐसे फैक्टर्स भी हैं जिनकी वजह से पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन का जो स्कोप है वो निर्धारित होता है, डिफाइन होता है, जैसे कि development of information technology, information and communication technology, development of neo liberal state, the concept of participatory development, good governance का कंसेप्ट है, ई गवर्नेंस है, environmental concern, human rights approach, new social movement and social situations या सोशल जो चेंज आ रहे हैं। तो ये कुछ ऐसे फैक्टर हैं जो एज एन एक्टिविटी, ध्यान रखिएगा, as an activity public administration के स्कोप को डिफाइन करते हैं। अब बात करते हैं एज अ डिसिप्लिन। देखो, मैं अपनी तरफ से पूरा एक्सप्लेन करने की कोशिश कर रही हूँ, बट फिर भी अगर आपको कोई डाउट होता है तो कमेंट सेक्शन में आप हमें बता सकते हैं। एज अ डिसिप्लिन, डिसिप्लिन मतलब जस्ट जब हम और आप अभी पढ़ रहे हैं तो हम उसको एज अ डिसिप्लिन ही पढ़ रहे हैं। इसमें दो व्यूज़ हमारे सामने आते हैं कि स्कोप क्या है। जैसे कल मैंने आपको ब्रॉडर व्यू और नैरोअर व्यू बताया था, तो वहाँ पर हमने सब्जेक्ट मैटर व्यू के बारे में भी बात करी थी कि मान लीजिए कोई ऐसा ऑर्गेनाइजेशन है जो डिफेंस के लिए काम कर रहा है, एक ऐसा ऑर्गेनाइजेशन है जो एजुकेशन सेक्टर में काम कर रहा है, और एक, एक अदर ऑर्गेनाइजेशन है जो मैन्युफैक्चरिंग में काम कर रहा है, मैन्युफैक्चरिंग प्रोसेस के लिए काम कर रहा है, ठीक है। तो अब इन तीनों की जो एडमिनिस्ट्रेशन होगा वो अलग-अलग होगा इंटीग्रल व्यू के हिसाब से। इन तीनों का जो एडमिनिस्ट्रेशन होगा वो अलग-अलग होगा। क्यों? क्योंकि इनका सब्जेक्ट मैटर अलग है, ये जिस फील्ड में डील करते हैं वो फील्ड अलग है, ठीक है। ऑन the other hand हमने देखा था मैनेजीरियल व्यू में ये कहा गया था कि ये सब्जेक्ट मैटर मैटर नहीं करता है यहाँ पे, बेसिकली सब्जेक्ट मैटर व्यूज जो है, तो यहाँ पर एडमिनिस्ट्रेशन जो है वो ज़्यादा चेंज नहीं होगा क्योंकि हम चलते हैं मैनेजमेंट वाले फंक्शन पे। तो मैनेजमेंट का फंक्शन ऑलमोस्ट हर एक ऑर्गेनाइजेशन के अंदर आपको सेम ही मिलता है। तो जो पोस्ट का व्यू है वो कहीं ना कहीं मैनेजरियल व्यू को जस्टिफाई करता है और जो सब्जेक्ट मैटर व्यू है वो इंटीग्रल व्यू को जस्टिफाई करता है। दोनों को ही समझने की कोशिश करते हैं। अच्छा, ये पोस्ट कॉप जो है ना, ये कुछ शब्दों से मिलकर के बना है, ठीक है। अब वो शब्द क्या है उनको हमें समझना होगा।
जब आप एक ऑर्गेनाइजेशन में काम करते हो और आपको सुनाई देता है कि मैनेजमेंट हो रही है यहाँ पे, तो मैनेजमेंट के अंदर क्या क्या चीज़ें आती हैं? जब आप मैनेज कर रहे हो चीज़ों को तो आप क्या काम कर रहे हो बेसिकली, तो वो बताता है पोस्ट कॉब व्यू। ठीक है, पोस्ट कॉब क्या होता है? प्लानिंग। एक मैनेजर जो है वो सबसे पहले प्लान करेगा। प्लान मतलब कि उसको क्या काम करना है, कैसे करना है, कौन कौन से रिसोर्सेज के उसको ज़रूरत पड़ेगी, that is planning. तो ये सारा पोस्ट कॉब व्यू बताता है मैनेजमेंट के बारे में, इतना ध्यान रखिएगा मैनेजर को क्या काम करना होता है। और ये जो व्यू है वो आने वाली थ्योरीज में भी आपके लिए काफ़ी हेल्पफुल होने वाला है। तो पहला पोस्ट कॉब व्यू में P stands for planning. Planning means working out in broad outline things needs to be done and methods adopted. क्या काम करने वाले हो आप और कैसे करने वाले, कौन कौन से मेथड्स अडॉप्ट करने वाले हो। Then second आता है O stands for organisation. Organisation मतलब कि establishment of formal structure of authority, कि आप कौन सा स्ट्रक्चर जो है वो बनाने वाले हो formal. Then S for staffing, जो आपके आइडियाज है उसके हिसाब से आप स्टाफ हायर कर रहे हो। डी स्टैंड्स फॉर डायरेक्टिंग, कि जो आपने स्टाफ हायर किया और जो आपके ऑब्जेक्टिव्स हैं उसके हिसाब से अपने स्टाफ को डायरेक्शन दो। फिर अलग अलग लोग जो काम कर रहे हैं उनको कोऑर्डिनेट करो और अपने सबॉर्डिनेट से कहो कि वो आपको रिपोर्ट करें जो भी आप इंफॉर्मेशन या जो भी इश्यूज आ रहे हैं, जो डेटा आपको चाहिए उसके रिगार्डिंग। ठीक है, जैसे मान लीजिए कि आपने आ, कोई आ, कुछ भी एक नया ऑर्गेनाइजेशन बनाने का सोचा जो कि काम करेगा वेस्ट वाटर कलेक्शन पे, सॉरी वेस्ट वाटर ट्रीटमेंट पे। ठीक है, तो आप ये देखेंगे कि वेस्ट वाटर को ट्रीट करने के तो बहुत सारे तरीके हैं, राइट। ये तो आपका ऑब्जेक्टिव हो गया कि आपने ये अचीव करना है, ये तो गोल अल्टीमेटली, लेकिन इस गोल को अचीव कैसे करोगे आप, कौन सी टेक्निक लगाओगे, ठीक है, मेथड्स क्या होंगे आपके, कितना बजट होगा आपका और कैसे अपने रिसोर्सेज का यूज़ करोगे। तो ये तो होता है प्लानिंग कि मुझे वेस्ट वाटर ट्रीटमेंट प्लांट लगाना है, लेकिन कौन सी टेक्निक पे लगाना है, कितना रिसोर्स चाहिए, कितना बजट होना चाहिए, कौन सा मेथड मैं अडॉप्ट करूँ, ये सारी चीज़। Then जब आपने ये सब डिसाइड कर लिया, अब आपको चाहिए एक ट्रीटमेंट के लिए प्लांट। प्लांट मतलब एक ऑर्गेनाइजेशन जिसमें आप वहाँ पे काम करोगे बेसिकली। ठीक है, आपने एक प्लांट भी लगा लिया, उसके बाद में अब आपको चाहिए स्टाफ जो वेस्ट वाटर ट्रीटमेंट प्लांट के अंदर काम कर सकें। आप उनको रिक्रूट करोगे, उनको ट्रेन करोगे। ठीक है, ट्रेन के करने के बाद में जब वो पर्सनल्स आपके ऑफिस में आएंगे या आपके प्लांट में आएंगे तब आप उनको डायरेक्शन दोगे, राइट, कि हाँ ये डिसीजन है। आप उनको बताओगे कि ओके आप वेस्ट वाटर ट्रीटमेंट प्लांट में काम करने जा रहे हो तो अल्टीमेट हमारा गोल ये है, लेकिन प्रेजेंटली आपको ये ये काम करना है। आप उन आप उनको अपने डिसीजंस बताते हो, ऑर्डर इशू करते हो। और कोऑर्डिनेशन में क्या आता है बेसिकली कि मान लीजिए कोई एंट्री पॉइंट पे काम कर रहा है, कोई काम कर रहा है कि अलग अलग जो आपके सेक्शंस है वहाँ पे काम कर रहा है, तो उसके लिए आपको क्या चाहिए बेसिकली, जो अलग अलग ऑर्गेनाइजेशन काम कर रहे हैं, जस्ट अ मोमेंट, ओके, सो, uh, आप उनकी अलग-अलग एक्टिविटीज़ को कोऑर्डिनेट करोगे एंड उसके बाद में आप जो भी काम कर रहे हो, लाइक, uh, uh, अलग-अलग, uh, मतलब जो आपकी यूनिट्स हैं वो काम कर रही है, वो आपको अपने काम के बारे में रिपोर्ट करेंगे, ठीक है। तो ये था आपका पोस्ट को व्यू। लास्ट जो है वो बजटिंग रह गया जो मैंने बता दिया आपको। इसमें आप फिस्कल प्लानिंग करते हो, कंट्रोल, अकाउंटिंग, ऑडिटिंग, ये सारी चीज़ें इसके अंदर आ जाती हैं। इसके बेनिफिट बहुत सारे हैं, लेकिन इसके लिमिटेशंस भी हैं कुछ। जैसे ल्यूथर गुलिक के हिसाब से जो पोस्ट को व्यू है वो कॉमन है टू ऑल ऑर्गेनाइजेशन और इन्होंने ही इस व्यू को डेवलप किया था। लेकिन आपको ये समझना होगा कि पोस्ट को व्यू पूरे एडमिनिस्ट्रेशन के बारे में नहीं बताता और ना ही एडमिनिस्ट्रेशन के इंपॉर्टेंट एस्पेक्ट के बारे में बताता है, ठीक है। बेसिकली वो ये मान के चलता है कि हर टाइप की एजेंसी, चाहे वो किसी भी फील्ड में काम कर रही हो, उनको सेम ही मैनेजमेंट के इशू आते हैं, सेम ही मैनेजमेंट के इशूज़ वो फेस करते हैं, बट ऐसा नहीं है। तो इसकी सबसे बड़ी लिमिटेशन यही है कि ये जो व्यू है वो बेसिकली सब्जेक्ट मैटर की स्टडी को इग्नोर करता है, ठीक है। ये चीज़ आपको पता होनी चाहिए। Then इसमें पॉलिसी फॉर्मुलेशन से रिलेटेड कोई भी रेफरेंस नहीं दिया गया, ना ही पॉलिसी इम्प्लीमेंटेशन के बारे में कुछ कहा गया है। तो वी कैन कंक्लूड कि अकॉर्डिंग टू पोस्ट को व्यू जो स्कोप है एडमिनिस्ट्रेशन का वो काफ़ी नैरोली डिफाइन किया गया है कि इनवर्ड लुकिंग है एंड टॉप मैनेजमेंट तक ही अपने आप को सीमित करके रखता है, ठीक है। तो पोस्ट को व्यू के अल्टरनेटिव के तौर पे एक और व्यू डेवलप हुआ, that is subject matter view. तो वो क्या कहता है, ऑलरेडी हम इसके बारे में डिस्कस कर चुके हैं, बट फिर भी हम यहाँ पे डिस्कस कर लेते हैं again. According to this view, public administration deals with not only with administrative techniques such as POSDCoRB, but also deal with substantive field of administration. Substantive field of administration की कोई भी ऑर्गेनाइजेशन जिस फील्ड में काम कर रहा है वो फील्ड कैसा है उसमें भी बहुत हद तक चीज़ें मैटर करेंगी, आपका मैनेजमेंट डिसाइड करेगा, ठीक है, या स्कोप डिसाइड किया जाएगा। जैसे कुछ फील्ड है डिफेंस, डिफेंस में आपको क्या लगता है कि पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन का जो रोल है वो कैसा होगा। On the other hand social welfare में पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन खुद आगे ना आकर के हो सकता है कि एनजीओ वगैरह की हेल्प ले, इंडिविजुअल्स की हेल्प ले, सोसाइटी या जो पीपल पार्टिसिपेशन है उनको इंश्योर करे। बट डिफेंस में आप ऐसा नहीं कर सकते। डिफेंस में आपको ऑर्डर्स फॉलो करने होते हैं, राइट, आपको कमांड पे ही सारी चीज़ें चलानी होती है, आपको कमांड देनी होती है। कहने का मतलब ये है कि जो सब्सटेंटिव फील्ड ऑफ एडमिनिस्ट्रेशन है वो भी काफ़ी हद तक स्कोप ऑफ पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन को डिफाइन करता है। तो जो सब्जेक्ट मैटर है उसकी नॉलेज होना, ठीक है, with which an administration of that department is concerned is very essential for the effective administration of that agency.
एक चीज़ और मैं बता दूँ, जैसे मैंने नोट्स में ना ए डी एम एन ऐसे करके एडमिनिस्ट्रेशन को लिखा है, बट आप नोट्स बनाते टाइम तो ऐसे लिख सकते हैं, लेकिन आंसर के अंदर ऐसे शॉर्ट फॉर्म को अवॉइड ही करो, ओके, क्योंकि ये जनरली एक्सेप्टेड नहीं है, ये आप अपने हिसाब से लिखते हो। जैसे लेकिन आपने मान लो एन पी ए लिखा तो एक बार उसको मेंशन करो आंसर में कि एन पी ए की फुल फॉर्म क्या है, न्यू पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन। उसके बाद में आपको फुल फॉर्म लिखने की जरूरत नहीं, फिर वहाँ पे आप एन पी ए लिख सकते हो। ऐसा ही आप एन पी एम के साथ कर सकते हो, क्योंकि ये एक्सेप्टेड शॉर्ट फॉर्म्स हैं। एडमिनिस्ट्रेशन को ए डी एम लिखना, ए डी एम एन लिखना ये एक्सेप्टेड नहीं है, तो ऐसे शॉर्ट फॉर्म को आप अवॉइड करना, ओके। तो कहने का मतलब ये है कि सब्जेक्ट मैटर की नॉलेज होना ये बहुत ज़्यादा ज़रूरी है उस पर्टिकुलर डिपार्टमेंट के लिए, उस पर्टिकुलर एजेंसी के लिए। तो कौन सा बढ़िया है, मतलब सब्जेक्ट मैटर व्यू के हिसाब से हमें चलना चाहिए कि हमें आ, चलना चाहिए बेसिकली पोस्ट को व्यू के हिसाब से। तो ये कहा गया कंक्लूजन में, या हम कह सकते हैं कि एडमिनिस्ट्रेटिव टेक्निक भी डेफिनेटली इंपॉर्टेंट है, नो डाउट इंपॉर्टेंट है, और साथ ही साथ सब्सटेंटिव फील्ड में एक्सपर्टीज़ का होना वो भी बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, ठीक है। इसका एक एग्जाम्पल देती हूँ मैं। मान लो कोई एक ऐसा पर्सन है जो फाइनेंस की स्टडी करके आया है, तो आपको क्या लगता है कि उस उस पर्सन को फाइनेंस वाले डिपार्टमेंट में डालने से ज़्यादा आपको बेनिफिट होगा या फिर किसी और डिपार्टमेंट में मैन्युफैक्चरिंग प्रोसेस के अंदर उसको डालने से फ़ायदा होगा? आई I mean mean, वो पर्सन जिसके फाइनेंस में एक्सपर्टीज़ है, जो फाइनेंस पढ़ के आया है, वो ज़्यादा बेहतर फाइनेंशियल डिसीजन ले सकता है, राइट, मैन्युफैक्चरिंग प्रोसेस के नहीं। ऑन the other hand एक ऐसा पर्सन है जिसको लोगों से डील करने का बहुत अच्छा एक्सपीरियंस है, तो वो फिर पब्लिक रिलेशन में ज़्यादा अच्छा रोल प्ले कर सकता है, फाइनेंस में नहीं। तो कहने का मतलब ये होता है कि आप जिस फील्ड से आते हो, जिस फील्ड में आपकी एक्सपर्टीज़ होती है, वैसा ही आप काम भी अच्छा कर पाते हो उस फील्ड से अगर आप जुड़ते हो तो। सेम एडमिनिस्ट्रेशन के साथ होता है, आप जिस फील्ड के साथ जुड़े हुए हो, जिस फील्ड से आप आते हो, वो भी काफ़ी हद तक पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन के स्कोप को डिफाइन करता है। तो आपको पता होना चाहिए अपने सब्जेक्ट के बारे में, अपने फील्ड के बारे में। तो कौन सा बढ़िया है उसके बारे में लेविस मेरियम का एक व्यू देख लेते हैं, जिसमें उन्होंने कहा कि ये दो धारी तलवार है, <laughs> I am sorry, ये कैंची के दो ब्लेड्स की तरह है, ठीक है। तो कैंची को चलाने के लिए आपको दोनों ब्लेड्स की ज़रूरत पड़ती है। एक ब्लेड आपका पोस्ट को व्यू है और दूसरी ब्लेड आपकी सब्जेक्ट मैटर व्यू है। तो आप दोनों को ही अवॉइड नहीं कर सकते, दोनों को ही आप साथ लेकर के चलोगे तभी काम होगा, ओके, तभी आप एक अच्छा टूल बना पाओगे, अच्छे से काम कर पाओगे। On the other hand Herbert Simon कहते हैं कि पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन के दो इंपॉर्टेंट एस्पेक्ट हैं। हर्बर्ट साइमन का आप नाम सुनोगे डिसीजन मेकिंग थ्योरी के अंदर, जो पढ़ के आ चुके हैं हमारी, वैसे हम ऑलरेडी एक लेक्चर सीरीज हमने प्रोवाइड कराई है पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन की, बट जो लोग पढ़ के आ चुके हैं उनको पता होगा, और जो नहीं पढ़ के आए उनके मैं बता दूं कि डिसीजन मेकिंग थ्योरी में हम हर्बर्ट साइमन को पढ़ते हैं, साथ ही साथ क्लासिकल थ्योरी के क्रिटिक्स के तौर पे भी हम हर्बर्ट साइमन को जानते हैं। तो इन्होंने कहा था कि पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन के दो इंपॉर्टेंट एस्पेक्ट होते हैं, एक तो होता है डिसाइड करना और दूसरा काम को करना।
ठीक है, इम्प्लीमेंट करना बेसिकली। तो जब आप डिसाइड करते हो तभी तो आप काम कर पाओगे। तो इनके अकॉर्डिंग डिसाइड करना यही बेसिस बनता है चीज़ों को करने के लिए। आपने डिसाइड किया कि ओके मैं अभी आठ घंटे स्टडी करूँगा, तो करने से पहले आपको डिसाइड करना पड़ेगा, डिसीजन लेना पड़ेगा। तो आप किसी भी चीज़ को नहीं फॉलो कर सकते अनलेस आप उसको डिसाइड नहीं करते। इसीलिए पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन काफ़ी ब्रॉड रेंजिंग है एंड काफ़ी इसका जो थ्योरी और प्रैक्टिस को मिल करके ये पूरा फील्ड बनता है। अकेली थ्योरी पे भी आप नहीं चल सकते, अकेली प्रैक्टिस पे भी आप नहीं चल सकते। प्रोफेसर फिफनर कहते हैं कि public administration includes the totality of government activity. इसमें क्या क्या चीज़ें आ जाती हैं? इसमें बहुत सारी टेक्निक आ जाती है, बहुत सारी वैरायटी आ जाती है, बहुत सारे ऑर्गेनाइजेशन है गवर्नमेंट के अंदर, बहुत सारी मैनेजमेंट टेक्निक फॉलो होती है। हमारे पास ऑब्जेक्टिव भी डिफाइन है और ट्रस्ट में हमारे पास कोई एक सिंगल ऑब्जेक्टिव भी नहीं है। Public welfare, we all know कि हमें पब्लिक वेलफेयर के लिए काम करना है, लेकिन कई बार हमें नेशनल इंटरेस्ट के लिए भी काम करना पड़ता है, जहाँ पर हमें थोड़ा सा पब्लिक जो वेलफेयर है उसको हो सकता है कि थोड़ा सा आपको अवॉइड करना पड़े, बैक सीट पे रखना पड़े, ठीक है। तो नेशनल इंटरेस्ट वो फर्स्ट है। पब्लिक वेलफेयर भी अलग अलग एस्पेक्ट से आप डिफाइन कर सकते हो। भी पॉवर्टी ना हो, ये भी एक पब्लिक पब्लिक अफेयर एक्टिविटी है, वेलफेयर एक्टिविटी है बेसिकली। आप एनवायरनमेंट आप अच्छा उनको प्रोवाइड करो, उनको अच्छी फ्रीडम मिले, अच्छा काम हो, एम्प्लॉयमेंट हो, तो ये बहुत सारे गोल्स होते हैं एक गवर्नमेंट के, ठीक है। और मल्टीपल गोल्स के साथ ही मल्टीपल ऑर्गेनाइजेशन इस्टेब्लिश होते हैं। कोई ऑर्गेनाइजेशन रिवर वाटर के लिए लगा हुआ है, कोई इंटरलिंकिंग के लिए लगा हुआ है, कोई ये चाहता है कि घर घर जल पहुँचे, कोई अर्बन डेवलपमेंट में है, कोई रूरल डेवलपमेंट में है, कोई फाइनेंस डिपार्टमेंट है, कोई लॉ एंड ऑर्डर को मेंटेन कर रहा है। सो बेसिकली बहुत सारी वैरायटी और बहुत सारी टेक्निक्स हैं ऑर्गेनाइजेशन और मैनेजमेंट के, जहाँ पर हम अपने सोशल पर्पज़ को अचीव करते हैं और ऐसे बहुत सारे हैं, बहुत सारा हमें एफर्ट करना पड़ता है और बहुत सारे हमारे गोल्स हैं। So basically what is public administration? It's a study of man, material and method in administration, ठीक है। तो ये था आपका scope of public administration. I hope आपने अच्छे से इसको समझा। अगर फिर भी कोई डाउट होता है तो आप हमें बता सकते हैं।
Are you looking for best study material for public administration? Nine eight nine six eight five nine seven six seven.